तो बच्चों नमस्कार, लीजिए कक्षा नौवीं के गणित में आज हम त्रिकोणमिति का प्रश्नावली 8.4 को हल करना सीखेंगे। और यहाँ पर हम थीटा का मान प्राप्त करेंगे। थीटा का तो, तो पहला है हमारा प्रश्न साइन थीटा बराबर कॉस थीटा। अब बच्चों यहाँ पर थीटा का मान हम किस तरह से ला सकते हैं, तो हम ये देखेंगे। पहले तो आप हल करके लिखेंगे क्या दिया है, साइन थीटा बराबर कॉस थीटा। और यदि हम यहाँ पर देखते हैं कि कॉस थीटा को हम गुणित एक करके लिख सकते हैं, यानी गुणा एक करके लिख सकते हैं, क्योंकि किसी भी संख्या में हमारा एक जो है गुणांक के रूप में हमेशा रहता है और उसको नहीं लिखा जाता। नहीं एक सौ गुणित एक बराबर एक सौ होता है, दो गुणित एक बराबर दो होता है, तीन गुणित एक बराबर तीन होता है, कास थीटा गुणित एक बराबर कास थीटा, यानी कास थीटा एकम कास थीटा। तो ये यहाँ पर एक को आपको समझाने के लिए लिखा हूँ, आपको लिखने की आवश्यकता नहीं है। और इसलिए कास थीटा को इधर हम लाएंगे तो ये साइन थीटा के हर में चला जाएगा और यहाँ पर क्या बचा, एक बचा। अब ये सूत्र है आपका साइन थीटा बटे कास थीटा बराबर आपका टेन थीटा होता है। इसको मैं इसके बदले में यहाँ पर लिख दिया हूँ। और इसलिए हम इधर का देखेंगे कि एक जो है मान टेन के किस अंश पर है, यानी चार्ट में आप देखोगे, चार्ट में या सारणी में देखोगे त्रिकोणमिति अनुपात के, तो टेन पैंतालीस अंश बराबर एक होता है। तो इधर उसको लिख देना है, यानी कि कौन से मान पर है, यानी टेन पैंतालीस अंश यहाँ पर मैं लिख दिया। अब बच्चों यहाँ पर हम देखते हैं कि टेन बराबर तो टेन है, तो थीटा बराबर क्या दिया है, पैंतालीस अंश। इसी को आपको प्राप्त करना है, यानी थीटा बराबर आपका क्या हो गया, पैंतालीस अंश हो गया। अब प्रश्न दो देखते हैं हम। अब बच्चों यहाँ पर है टू कास थीटा बराबर वन है और इसलिए हम इसको हल में लिखेंगे। एक बार प्रश्न को आप फिर लिखोगे, हल टू कास थीटा बराबर वन, और इसलिए कास थीटा बराबर इस दो को इधर ले आइए, तो कास थीटा बराबर एक बटे दो। अब हम बच्चों यहाँ पर देखेंगे कास थीटा का मान है, तो कास थीटा के सारणी में आप देखोगे कि एक बटे दो मान कौन से अंश पर है, यानी एक बटे दो का जो अंक लिखा होगा चार्ट में वो कौन से मान पर है, तो आप देखोगे कि कास साठ अंश बराबर एक बटे दो होता है, तो उसको यहाँ पर कास साठ अंश लिख देना है। ये हो जाएगा कास थीटा बराबर कास साठ अंश। तो बच्चों यहाँ पर कास बराबर तो कास है, तो थीटा बराबर आपको लिखना है क्या है, तो थीटा बराबर साठ अंश है। इसको आप तुलना करेंगे, इसलिए थीटा बराबर साठ अंश। तो बच्चों इस तरह से बहुत सरल प्रश्न है, इनको आप बढ़िया से हल कीजिए। तीसरा देख लेते हैं।
तीसरा है आपका टू साइन स्क्वायर थीटा बराबर एक बटे दो। तो बच्चों पहले इस अंक को इधर ले जाइए, तो ये गुणा में है, इधर भाग में चला, इसलिए इस दो को हम इधर ले लेते हैं, तो ये गुणा में है, इधर भाग में जाएगा। तो सबसे पहले ये हल करके लिख दीजिए एक बार प्रश्न को, टू साइन स्क्वायर थीटा बराबर एक बटे दो, और इसलिए साइन स्क्वायर थीटा बराबर एक बटे दो तो पहले से ही है, ये दो इसके हर में जाएगा यानी एक बटे दो हो जाएगा, ये भी यानी एक बटे चार हो गया। सीधा हर में ले जाओगे यानी साइन थीटा का स्क्वायर है तो इसको आप होल स्क्वायर कर सकते हो। यहाँ पर ध्यान दीजिए ये वर्ग जो है इस पूरे का है, लेकिन हम थीटा पर कभी वर्ग नहीं लगाते, स्क्वायर नहीं होता, इसलिए ये यहाँ पर ऐसे है, इसलिए हम यहाँ पर देखते हैं ये इधर का जो गुणा कर दिए तो एक बटे चार हो गया। और इसलिए बच्चों यहाँ पर वर्ग है तो इधर जाएगा तो क्या होगा, वर्गमूल होगा, और इसलिए साइन थीटा बराबर एक बटे चार। अब बच्चों यहाँ पर एक का तो वर्गमूल एक ही होता है, अब हम इसको देखेंगे तब नीचे का वर्गमूल क्या आएगा, करनी चार बराबर आप जानते हो दो आता है बाहर, तो इसका उत्तर हो गया हमारा एक बटे दो, इधर का हो गया एक बटे दो, किसके बराबर, साइन थीटा बराबर। अब आप चार्ट में देखोगे, चार्ट में देखोगे कि जब साइन थीटा बराबर एक बटे दो किस मान का है, तो आप देखोगे वहाँ पर चार्ट में है आपका साइन तीस अंश, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं, इसलिए साइन थीटा बराबर साइन तीस अंश। और बच्चों इसलिए थीटा बराबर साइन के बराबर तो साइन है, तो थीटा बराबर आपको क्या दिख रहा है ये वाला, तो ये थीटा बराबर तीस अंश। तो इस तरह से आप इनको सरलता से हल कर सकते हो। और ये बहुत बढ़िया रोचकर विषय है आपका त्रिकोणमिति, मैथ्स में बहुत बढ़िया सब्जेक्ट है, टॉपिक है यहाँ का। चौथा हम आ जाते हैं three tan square theta minus one बराबर zero, three tan square theta minus one equal to zero. अब बच्चों सबसे पहले तो एक को इधर ले जाइए, माइनस में इधर जाके प्लस हो जाएगा, तो ये हल करके एक बार प्रश्न को लिख दीजिए, थ्री टेन स्क्वायर थीटा बरा माइनस वन बराबर जीरो। इसको इधर ले जाते हैं राइट साइड में, तो अब हमारा हो जाएगा थ्री टेन स्क्वायर थीटा बराबर एक। अब बच्चों इस तीन को फिर इधर ले जाइए, इसलिए टेन स्क्वायर थीटा बराबर ये गुणा में इधर जाके क्या हो जाएगा, भाग में हो जाएगा एक बटे तीन। अब बच्चों इसको मैं बता चुका हूँ, ये स्क्वायर जो है यहाँ का है ऊपर का, तो ये टेन आप एक बार कर दीजिए, समझ नहीं आता है तो नहीं तो डायरेक्ट आप उधर ले सकते हो। तो ये टेन स्क्वायर थीटा ये ऐसे है जो इस रूप में आपको दिख रहा है, तो ये हो गया आपका एक बटे तीन। इसलिए बच्चों यहाँ पर हम देखेंगे टेन थीटा बराबर इधर वर्ग है तो इधर वर्गमूल हो जाएगा, ये हो गया आपका एक बटे करनी तीन। अब बच्चों एक का हम जानते हैं वर्गमूल एक का एक ही होता है, तो ये हो गया एक बटे करनी तीन, यानी टेन थीटा ये बाहर आ गया, एक का चूँकि वर्गमूल हमको मालूम है एक होता है तो बाहर आ गया, जिसका वर्गमूल नहीं मालूम नहीं है वो तीन है, तो ये करनी तीन हो गया। एक बटे करनी तीन का आप देखोगे मान चार्ट में सारणी में आप देखोगे तो आपको मिलेगा टेन एक बटे करनी तीन का मान टेन तीस अंश है, तो यहाँ पर आप लिख दोगे टेन थीटा ये इस साइड का बराबर टेन तीस अंश। और इस तरह से बच्चों टेन बराबर तो टेन है, आपको तुलना करना है तो थीटा बराबर क्या है, तीस अंश है। तो इस तरह से आप सरलता से इसको हल कर सकते हो। अगला प्रश्न ले लेते हैं, पांचवा है टू साइन थीटा बराबर करनी तीन। पांचवा है टू साइन थीटा बराबर करनी तीन। अब आपको क्या करना है, इस अंक को इधर ले जाना है, तो साइन थीटा एक बार फिर लिख देता हूँ, हल करके लिखोगे आप, हल आप उत्तर लिखोगे टू साइन थीटा बराबर करनी तीन। इसलिए साइन थीटा बराबर ये दो को गुणा में है इधर इधर ले जाइए, क्या हो जाएगा करनी तीन बटे दो। इसलिए बच्चों यहाँ पर आप देखोगे करनी तीन बटे दो कितने का मान है चार्ट में देखोगे आप, रटने के लिए बोला था, आप शायद रट लिए होगे तो आपको ये मालूम होगा कि साइन थीटा बराबर साइन साठ अंश का मान होता है करनी तीन बटे दो, तो उस मान को यहाँ पर आप लिख दोगे। अब साइन बराबर साइन है तो थीटा बराबर क्या हो गया, इसलिए थीटा बराबर साठ अंश। तो बच्चों ये आपका पांचवा प्रश्न भी हल हो गया। अब बच्चों छठवां प्रश्न है टेन थीटा बराबर जीरो। तो आप यहाँ पर तो कोई पक्षांतर करने के लिए कुछ बचा नहीं है। आप देखोगे कि जीरो का मान कौन से तालिका में कहाँ पर है, यानी किस अंश पर है। तो आप सीधा देखोगे तो आपको लगेगा यहाँ पर टेन जीरो अंश का मान है, तो उस मान को यहाँ पर रखोगे, यानी टेन थीटा बराबर जीरो। एक बार आप लिखोगे हल करके, ये उत्तर आप बनाओगे तो टेन थीटा बराबर जीरो, इसलिए हम लिखेंगे टेन थीटा बराबर टेन जीरो अंश। सारणी से आपको ये मिल जाएगा। और इसलिए बच्चों ये तुलना करोगे तो टेन बराबर टेन है तो थीटा बराबर आपका जीरो अंश। अब बच्चों हम देखते हैं सातवां। सातवां में है हमारा थ्री कोसेक स्क्वायर थीटा बराबर चार। और बच्चों इसलिए अब पहले तो अंक को इधर पक्षांतर करोगे, पहले तो एक बार हल करके लिखिए। हल थ्री कोसेक स्क्वायर थीटा बराबर चार। इसलिए हम देखेंगे इस कोसेक अंक उधर ले जाइए, कोसेक स्क्वायर थीटा बराबर तीन इधर भाग में जाएगा चार बटे तीन। और बच्चों यहाँ पर ये स्क्वायर यहाँ पर आया है, इसको आप कोष्टक में कर दीजिए, इसलिए कोसेक थीटा का स्क्वायर आपको समझ आएगा, इस तरह से कर देना बराबर चार बटे तीन। और इसलिए बच्चों ये वर्ग है तो इधर जाके वर्गमूल हो जाएगा, ये हो गया आपका कोसेक थीटा बराबर इधर वर्गमूल हो गया यानी करनी हो जाएगा चार बटे तीन। और बच्चों यहाँ पर चार का वर्गमूल आप जानते हो दो गुणित दो यानी दो दूने चार, तो दो एक बाहर आएगा और करनी तीन का कोई जो है वर्गमूल नहीं मालूम हमको यानी नहीं है, तो दो बटे ये हो गया करनी तीन। और इसलिए कोसेक थीटा बराबर दो बटे करनी तीन। और बच्चों यहाँ पर हम देखेंगे कि दो बटे करनी तीन बराबर होता है कोसेक का सारणी में आप देखोगे चार्ट में तो आपको कोसेक साठ अंश पर मिलेगा, तो कोसेक साठ अंश यहाँ पर लिख देना है इसके बदले में। अब हम देखते हैं कोसेक थीटा बराबर कोसेक कोसेक साठ अंश। और इसलिए बच्चों कोसेक बराबर तो कोसेक है, तो थीटा बराबर आपका क्या है, थीटा बराबर साठ अंश। तो इस तरह से बच्चों आप जो है यहाँ पर जो है हल करोगे और मैं आशा करता हूँ कि आपको ये कठिन नहीं लगेगा। और इस तरह से चलिए मैं एक और प्रश्न ले लेता हूँ, उसके बाद इस प्रश्नावली को बंद करते हैं। यदि कहीं परेशानी होगा तो आप कमेंट में मुझको बताएंगे। दसवां ले लेते हैं। दसवां है आपका Four sec square theta minus one बराबर थ्री। तो बच्चों सबसे पहले तो इस एक को इधर ले जाएंगे तो ये माइनस है प्लस में, एक बार हल करके लिख दीजिए प्रश्न को एक बार, four sec square theta minus one बराबर तीन। अब यहाँ पर दूसरे स्टेप में इस एक को इधर ले जाएंगे, सेक स्क्वायर थीटा बराबर तीन, ये ऋण है इधर जाके धन हो जाएगा, ये धन हो गया। अब एक स्टेप और कर देता हूँ, सेक स्क्वायर थीटा बराबर चार हो गया, ये तीन है चार। इसलिए अब हम देखते हैं कि इस चार को फिर इधर ले जाएंगे, ये इधर गुणा में है, इधर जाके भाग हो जाएगा, यानी सेक स्क्वायर थीटा बराबर चार बटे चार। अब बच्चों इसको काट दीजिए, यानी एक बटे एक होगा, यानी एक होगा। अब इसलिए इसको आप वर्ग, वर्ग है इसको इस तरह से लिख दीजिए, आपको समझ आएगा। और जो समझ गए हो तो डायरेक्ट इधर का वर्गमूल कर देना। इधर क्या बचा है, एक, एक बचा है, चार से चार को काट दिए तो एक बचा, इसलिए सेक थीटा बराबर करनी एक होगा। इधर वर्ग का ये वर्गमूल होगा, चूँकि एक का वर्गमूल भी एक है इसलिए सेक थीटा बराबर एक। और बच्चों आप चार्ट में फिर देखोगे कि एक मान किसका है, तो आप देखोगे कि एक मान जो है सेक जीरो अंश का मान है, तो सेक थीटा बराबर सेक जीरो अंश। इसलिए बच्चों यहाँ पर सेक बराबर सेक है तो थीटा बराबर जीरो अंश, इसलिए थीटा बराबर जीरो अंश है, सेक बराबर सेक है तो थीटा बराबर जीरो अंश है। तो ये हो गया आपका थीटा बराबर जीरो अंश। तो बच्चों इस तरह से आप हल करोगे। आशा करता हूँ आपको पसंद आया होगा, और पसंद आया है तो कृपया सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको रेगुलर, अ, वीडियो मिलता रहे, और शेयर भी कीजिए ताकि चैनल भी आगे बढ़ जाए। धन्यवाद।